हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, welcome to one day exam target. आप सभी का आपके अपने channel one day exam target पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने इम्पोर्टेंट टॉपिक को। आज का इम्पोर्टेंट टॉपिक है हमारा जीन पियाजे का संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। यहाँ पे हम इस टॉपिक को डिस्कस करेंगे डिटेल में और प्लस एग्जाम में इससे किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो भी हम लोग लास्ट में हल करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इस टॉपिक को। और ये इतना इंपॉर्टेंट टॉपिक है इससे कि हर एग्जाम में, चाहे UPTET हो, CTET हो, इन सब एग्जाम में पक्का दो नंबर का क्वेश्चन, अगर दो नहीं पूछा गया तो एक नंबर का क्वेश्चन कंफर्म है। तो ये वीडियो देखने के बाद आप सभी का ये कॉन्सेप्ट पूरा क्लियर हो जाएगा और इससे रिलेटेड चाहे जिस तरीके के क्वेश्चन आएंगे आप लोग सॉल्व कर ले जाएंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के अपने
से देखते हैं। फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। इसे बहुत ही अच्छे तरीके से डिटेल में एक्सप्लेनेशन के साथ देखेंगे। यहाँ पे आपका सारा कॉन्सेप्ट क्लियर होने वाला, कोई भी कंफ्यूजन नहीं रहेगा जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत से संबंधित। तो ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे चलिए शुरू करते हैं। सबसे मेन चीज़ क्या है देखते चलते हैं फटाफट से। तो जीन पियाजे को संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में कार्य करने वाले उस समय के सभी मनोवैज्ञानिकों में सबसे ज़्यादा प्रभावशाली माना गया। और इनका जन्म कब हुआ? 9 अगस्त सन अठारह सौ छियानवे को। किस जगह पे हुआ? स्विट्जरलैंड में, ठीक है। और ये इतने ज़्यादा इंटेलिजेंट पर्सन थे कि 22 वर्ष की छोटी सी आयु में ही इन्होंने जंतु विज्ञान जूलॉजी विषय में पीएचडी की उपाधि अर्जित की। क्लियर है। और फिर मनोविज्ञान प्रशिक्षण के दौरान उन्होंने अल्फ्रेड बिने के निर्देशन में फ्रेंच स्कूल, किस स्कूल के बच्चों के साथ? फ्रेंच स्कूल के बच्चों के बुद्धि परीक्षण का कार्य किया। और ये बुद्धि परीक्षण के समय क्या करते हैं, बच्चों से कुछ बौद्धिक प्रश्न पूछते हैं और इसमें उन्हें उन्हें गलत उत्तर मिलते हैं। तो बच्चों से जब गलत उत्तर मिलते हैं तो बहुत परेशान हो जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा विचलित हो जाते हैं। फिर ये गहन अध्ययन गहन अध्ययन प्रारंभ कर देते हैं कि किस तरीके से क्या रीज़न है कि बच्चे गलत उत्तर दे रहे हैं। और गहन अध्ययन किसके ऊपर करते हैं, अपने तीनों बच्चों के मानसिक विकास से संबंधित क्षण प्रतिक्षण हर वक्त का विस्तृत लेखा जोखा ये तैयार करते हैं। और इस लेखे जोखे के विश्लेषण के आधार पर इन्होंने विकासात्मक मनोविज्ञान के क्षेत्र में जो कुछ वो विश्लेषण, जो कुछ भी एनालिसिस वो करते हैं, उसके आधार पर विकासात्मक मनोविज्ञान के क्षेत्र में 400 से अधिक पुस्तकों और लेखों को ये प्रकाशित करते हैं। ठीक, कितने? 400 से अधिक पुस्तकों और लेखों को प्रकाशित करते हैं और संज्ञानात्मक विकास के सिद्धांत का प्रतिपादन करते हैं। ठीक, और संज्ञानात्मक विकास के क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान देते हुए जीन पियाजे कब 16 सितंबर सन 1980 को स्वर्गवासी हो गए, परलोकवासी हो गए। ठीक है, इतना क्लियर हो गया आपको? थोड़ी सी भूमिका इनके बारे में। यहाँ पे हम थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर करते हुए चलते हैं। जैसे संज्ञानात्मक विकास के बारे में पढ़ने चल, चल रहे हैं तो संज्ञानात्मक विकास मनुष्य के विकास का महत्वपूर्ण पक्ष होता है। संज्ञान शब्द का अर्थ क्या है? संज्ञान शब्द का अर्थ पहले जान लेते हैं। इसका अर्थ होता है जानना या समझना। यह एक ऐसी बौद्धिक प्रक्रिया जिसमें विचारों के द्वारा ज्ञान प्राप्त किया जाता है। ठीक है, संज्ञानात्मक विकास शब्द का प्रयोग मानसिक विकास के व्यापक अर्थों में किया जाता है। कहने का मतलब जिसमें बुद्धि के अतिरिक्त, जैसे संज्ञानात्मक विकास के मतलब अगर हम संज्ञानात्मक विकास की बात करते हैं तो उसमें केवल बुद्धि के बारे में ही बात नहीं हो रही, बुद्धि के अतिरिक्त सूचना का प्रत्यक्षीकरण, मतलब प्रत्यक्षीकरण जो हम स्वयं आंखों से देख सकते देखते हैं और इंद्रियों से ग्रहण करते हैं, प्रत्यक्षीकरण, पहचान और व्याख्या, ये सब आता है। संज्ञानात्मक विकास में बुद्धि के अलावा प्रत्यक्षीकरण, पहचान, व्याख्या, ये सब आता है। ठीक है, अतः संज्ञान में मानव की विभिन्न मानसिक गतिविधियों का क्या होता है, मेल जोल होता है, समन्वय होता है। क्लियर हो गया। और अगर हम यहाँ थोड़ा सा और डिटेल में देखें, संज्ञान उस मानसिक प्रक्रिया संज्ञान उस मानसिक प्रक्रिया को संबोधित करता है जिसमें चिंतन, स्मरण, अधिनियम और भाषा के प्रयोग का क्या होता है, समावेश होता है, सम्मिलित रूप होता है। क्लियर है। जब हम शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में संज्ञानात्मक पक्ष पर बल देते हैं तो इसका अर्थ होता है कि हम तथ्यों और अवधारणाओं की समझ पर बल दे रहे हैं। तो बातें जो जो हम बता रहे हैं क्लियर होती चल रही है ना? ठीक है, उम्मीद है कि समझ में आ रही होगी। जब हम विभिन्न अवधारणाओं के मध्य संबंधों को समझ लेते हैं, अगर हम विभिन्न अवधारणाओं के मध्य जो कॉन्सेप्ट होता है उसके मध्य संबंधों को समझ लेते हैं तो हमारी संज्ञानात्मक समझ में वृद्धि होती है। संज्ञानात्मक सिद्धांत इस पर बल देता है इस बात पर कि व्यक्ति किस प्रकार सोचता है, किस प्रकार महसूस करता है और किस प्रकार व्यवहार करता है। कहने का मतलब संपूर्ण प्रक्रिया जो हो रही है वो अपने अंदर ज्ञान के जितने भी रूप हैं, यानी कि स्मृति, चिंतन, प्रेरण, प्रत्यक्षण, सभी को शामिल करती है। यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज आगे देखते हैं। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक कार्यविधि कॉग्निटिव फंक्शनिंग की दो मुख्य विशेषताएं हैं, संगठन और अनुकूलन। संगठन ऑर्गेनाइजेशन, अनुकूलन एडाप्टेशन। ठीक, अब संगठन से क्या तात्पर्य है ये जानते हैं। संगठन का क्या मतलब है? संगठन से तात्पर्य प्रत्यक्षीकृत जो हमें आंखों से दिखाई दे रहा है, इंद्रियों से हम जो ग्रहण कर रहे हैं, और बौद्धिक सूचनाओं को एक अच्छे से सार्थक पैटर्न पर क्या करना है, व्यवस्थित करने से होता है। संगठन जो ऑर्गेनाइजेशन है वो किसका है? प्रत्यक्षीकृत और बौद्धिक सूचनाओं का एक सार्थक पैटर्न। यहाँ पे देखिए संगठन में क्या हो रहा है। संगठन में मेनली प्रत्यक्षीकृत जो हमें आंखों से दिखाई दे रहा है, इंद्रियों से जो हम ग्रहण कर पा रहे हैं, और बौद्धिक सूचनाओं को एक सार्थक पैटर्न पे, उद्देश्यपूर्ण पैटर्न पर व्यवस्थित करते हैं। और इस सार्थक पैटर्न को हम नाम क्या देते हैं? बौद्धिक संरचना, कॉग्निटिव स्ट्रक्चर कहते हैं। ठीक है, अब ये पूरा संगठन क्या होता है? प्रत्यक्षीकृत और बौद्धिक सूचनाओं को सार्थक पैटर्न पे, सार्थक पैटर्न जिन्हें हम कहते हैं बौद्धिक संरचनाएं, बौद्धिक संरचनाएं कॉग्निटिव स्ट्रक्चर में व्यवस्थित करने से होता है। ठीक है, अगर यहाँ पे एक चीज और देखिए, प्रत्येक व्यक्ति अपनी स्वयं की बौद्धिक संरचनाओं का निर्माण करता है जो वातावरण के साथ समायोजन करने में, एडजस्टमेंट करने में उसके ज्ञान और कार्यों को क्या करती है, संगठित करती है। व्यक्ति मिलने वाली नई नई नवीन सूचनाओं को जो कुछ भी पाता है, पहले से निर्मित जो बौद्धिक संरचनाएं होती हैं उसमें क्या करता है, संगठित करने का प्रयास करता है। लेकिन कभी-कभी वह इस कार्य में विफल हो जाता है, कभी-कभी वो इस कार्य में सफल नहीं हो पाता है कि वो संगठित नहीं कर पाता है। पहले से निर्मित जो बौद्धिक संरचनाएं हैं उसमें नवीन संरचना सूचनाओं को क्या करता है, नहीं संगठित कर पाता है। तब वो क्या करता है, अनुकूलन करता है। अब हम किधर की तरफ चलेंगे? पियाजे के अनुसार जो संज्ञानात्मक कार्यविधि की दूसरी जो मुख्य विशेषता है अनुकूलन, तो फिर वो अनुकूलन करने लगता है। अब अनुकूलन का क्या मतलब होता है? अनुकूलन वह प्रक्रिया है जिसके द्वारा व्यक्ति अपने पूर्व ज्ञान और नवीन अनुभवों के मध्य क्या करता है, संतुलन स्थापित करता है, बैलेंस स्थापित करता है। यहाँ तक बात समझ में आई? किसके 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 बीच में? पूर्व ज्ञान और नवीन अनुभव के मध्य। अनुकूलन मेनली क्या होता है? समय के अनुसार, परिस्थिति के अनुसार खुद को ढाल लेना, एडजस्ट कर लेना। उसी तरीके से यहाँ पर पूर्व ज्ञान और नवीन अनुभव के बीच संतुलन स्थापित करना, ये है अनुकूलन। जीन पियाजे के सेंस में हम ये देखेंगे, ठीक। और अनुकूलन के अंतर्गत दो प्रक्रियाएं आती हैं, आत्मसातकरण एसिमिलेशन और दूसरा है समाविष्टीकरण एकोमोडेशन। ठीक है, आत्मसातकरण को आत्मसातीकरण भी कह सकते हैं। और यहाँ पे आपको देखिए पेडागॉजी से रिलेटेड जब क्वेश्चन पूछा जाता है टेट और CTET में आत्मसातकरण और समाविष्टीकरण दो शब्द आते हैं, जहाँ पे आपको क्लियर समझ में नहीं आता कि इस शब्द का मतलब क्या है, तो इस शब्द को भी हम डिटेल में देखते चलेंगे। ठीक, तो आत्मसातीकरण से तात्पर्य है नवीन अनुभवों को पहले से विद्यमान जो बौद्धिक संरचनाएं हैं हमारी उसमें यथावत व्यवस्थित करने से, जैसे का तैसा व्यवस्थित करने से जो कुछ भी ज्ञान मिल रहा है बस ऐसे ग्रहण करते चलें। जबकि समाविष्टीकरण से क्या तात्पर्य होता है, नए नए अनुभव से हम जो कुछ भी सीख रहे हैं तो पहले से जो हमारे दिमाग में जो बौद्धिक संरचनाएं मौजूद हैं उनमें सुधार करते हैं, विस्तार करते हैं या परिवर्तन करते हैं। तो सेंस हमारे क्या निकलता है, कहने का सेंस क्या हुआ, समाविष्टीकरण से तात्पर्य क्या हुआ, नवीन अनुभवों को ग्रहण करके, नवीन अनुभवों को गेन करके पहले से विद्यमान जो बौद्धिक संरचनाएं हैं उनमें सुधार करने, विस्तार करने या परिवर्तन करने से है। ठीक है, तो आपको उम्मीद है समझ में आ गया। और इसे हम डिटेल में ये देखते हैं कि जो नए नए अनुभव हमें मिलते हैं उसे या तो हम डायरेक्टली अपनी बौद्धिक संरचना में आत्मसात करने का प्रयास करते हैं, अगर लगता है कि ऐसा हम कर नहीं पाते तो अपनी बौद्धिक संरचनाओं में परिवर्तन लाकर समाविष्ट करता है। स्पष्ट है कि अनुकूलन में व्यक्ति या तो नवीन सूचनाओं को पुरानी बौद्धिक सूचनाओं में आत्मसात करता है अथवा पुरानी बौद्धिक संरचनाओं को नवीन बौद्धिक संरचनाओं में समायोजित करता है। क्लियर? इसको एग्जाम्पल के रूप में देखते हैं। जैसे जब कोई दो वर्ष का बालक है, प्रथम बार किसी सफेद कुत्ते को देखता है तो वो प्रश्न करता है कि यह क्या है। माता पिता उसे बताते हैं कि कुत्ता है। बालक उस कुत्ते को ध्यान से देखता तब जान जाता है कि कुत्ते के दो आंख, दो कान, एक मुंह, एक पूंछ, चार पैर होते हैं और सफेद रंग का होता है। कुछ दिन बाद जब वह बालक बकरी के बच्चे को अपने सम्मुख देखता है तो देखता है कि ये सफेद रंग की है, इसके भी दो आंख, दो कान, एक मुंह, चार पैर हैं। वह सोचता है कि ये कुत्ता है। ये बालक की आत्मसातीकरण की प्रक्रिया है, ये आत्मसात कर लेता है क्योंकि बालक बकरी में कुत्ते जैसे ही गुण देख रहा है, इसीलिए उसे बकरी कुत्ते के समान प्रतीत हो रही है। इस स्थिति में कुत्ते के अपने जो पहले की कॉन्सेप्ट है, पहले का जो अपना संप्रत्यय है, पूर्व कॉन्सेप्ट है, का बकरी से मिलान कर रहा है और बकरी के कुत्ते से भिन्न गुणों पर कोई ध्यान दे नहीं पा रहा है। अब यहाँ पे फिर देखते हैं, जब बालक पहले से ज्ञात बातों में कोई नवीन बात जोड़ता है अथवा अंतर करना सीख जाता है, कुछ जोड़ता है या घटाता है, तो उसे समाविष्टीकरण की प्रक्रिया कहेंगे। ध्यान दीजिएगा, जैसे का तैसा ग्रहण करना आत्मसातीकरण की प्रक्रिया, फिर उसमें से कुछ इंक्लूड करना या कुछ एक्सक्लूड करना, ये हो जाता है समाविष्टीकरण की प्रक्रिया। जैसे यदि कोई बालक जान रहा है कि कुत्ते के दो आंखें, दो कान, एक सिर, एक मुंह, चार पैर व एक पूंछ होती है, और यदि अब वह ये सीख जाता है कि कुत्ता भौंकता भी है, तो इसमें उसके जो पूर्ववर्ती ज्ञान है में एक नवीन बात जुड़ जाएगी, पहले के कॉन्सेप्ट में एक और बात जुड़ जाएगी। जैसे जैसे पुरानी बातों में कोई नई बात जुड़ती है, वैसे वैसे कुत्ते से संबंधित उसका क्या होता है, कॉन्सेप्ट क्लियर होता जाएगा। इसी प्रकार जब बालक कुत्ते और बकरी में अंतर सीख जाएगा तो कौन सी प्रक्रिया होगी, ये समाविष्टीकरण की प्रक्रिया होगी। बात समझ में आई? उम्मीद है कि बहुत अच्छे से आपको समझ में आ गया होगा। क्लियर? अब आगे देखते हैं, अपने ऑब्जर्वेशन के आधार पर जीन पियाजे ने बौद्धिक विकास की संपूर्ण प्रक्रिया को चार मुख्य अवस्थाओं में बांटा है। कौन कौन सी है? पहली है संवेगात्मक गामक अवस्था, सेंसरी मोटर स्टेज। दूसरी है पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, तीसरी है मूर्त संक्रिया अवस्था, चौथी है औपचारिक संक्रिया अवस्था। अब इसका आगे हम डिटेल देखते हैं कि क्या कुछ है इसमें। क्लियर? पहली अवस्था संवेगात्मक गामक अवस्था, ये जीरो से लेकर दो वर्ष तक चलती है। ज्ञानात्मक विकास की प्रथम अवस्था को पियाजे ने संवेगात्मक गामक अवस्था के नाम से संबोधित किया। इस अवस्था में बालक देखने, पहुंचने, पकड़ने, चूसने आदि की स्वतः सहज क्रियाएं करने लगता है। फिर बाद में क्या होता है, धीरे धीरे ये सहज क्रियाएं, रिफ्लेक्सिव एक्शन जो होते हैं, किसमें बदल जाते हैं? प्रभावशाली व संगठित व्यवस्थित प्रयासरत क्रियाओं में बदल जाते हैं। सहज क्रियाएं जिसपे हमारा कोई वश नहीं होता, ऑटोमेटिक होती रहती हैं। जैसे अभी सुई चुभते ही हम हाथ खींच लेते हैं, या फिर और जितने जैसे सांस लेना, खांसना, ये सब कुछ जटिल सहज क्रियाएं जो अपने आप से चलती रहती। मेनली ये तंत्रिका तंत्र से संबंधित होती हैं। जैसे अगर सुई चुभ गई है तो फिर वो मस्तिष्क तक वो सूचना पहुंचती है, फिर हम हाथ हटा लेते हैं, तो ये सब कुछ ऑटोमेटिक चल रही है। फिर वो किसमें बदल जाती है? व्यवस्थित प्रयासरत क्रियाओं में, जैसे ही संवेगात्मक गामक अवस्था थोड़ी सी आगे बढ़ती है। संवेगात्मक गामक अवस्था के दौरान शिशु असहाय जीवधारी से गतिशील, मोबाइल, अर्धभाषी, सेमी वर्बल और सामाजिक दृष्टि से चतुर व्यक्ति बन जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, सेमी वर्बल जो अर्धभाषी और गतिशील और सामाजिक दृष्टि से चतुर व्यक्ति बन जाते हैं, ये शब्द इंपॉर्टेंट हो सकता है आपके एग्जाम के लिए। वे आवाज और प्रकाश के प्रति प्रतिक्रिया करते हैं, इंटरेस्टिंग कार्यों को करते रहने की बार बार कोशिश करते हैं और वस्तुओं को स्थिर मानने लग जाते हैं। बालक में प्रयास और त्रुटि के आधार पर अपनी परिस्थितियों को समझने का प्रयास जो होता है विकसित हो जाता है। वे प्रयास और त्रुटि के आधार पर अपनी परिस्थितियों को समझने का प्रयास करते हैं। क्लियर है? और लगभग डेढ़ वर्ष की आयु में बालक कुछ करने से पहले सोचना प्रारंभ कर देते हैं। प्रारंभ में वे अनुकरण करने के लिए भाषा का प्रयोग करते हैं, लेकिन बाद में वे अपनी अभिव्यक्ति के लिए भाषा का प्रयोग करने लगते हैं। क्लियर है? और इस अवस्था की बौद्धिक संरचनाओं के पूर्ण विकास के बाद बालक संज्ञानात्मक विकास की अगली अवस्था में जाने के लिए तैयार हो जाता है। यहाँ तक क्लियर? अब आगे देखते हैं, जीन पियाजे के संज्ञानात्मक विकास की अवस्था में हमारा अगला चरण आता है दूसरा, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था। ये संज्ञानात्मक विकास की पूर्व संक्रियात्मक अवस्था लगभग दो वर्ष की अवस्था से प्रारंभ होकर सात वर्ष की अवस्था चल, तक चलती रहती है। इस अवस्था में संकेतात्मक कार्यों का उद्भव होता है, प्रादुर्भाव होता है और भाषा का प्रयोग प्रारंभ हो जाता है। संकेत और भाषा का प्रयोग दोनों यहाँ पे ध्यान दीजिएगा। अब ये देखिए, इस अवस्था को भी दो भागों में बांटा जा सकता है। कौन कौन सी? पूर्व प्रत्यात्मक काल जो दो से लेकर चार वर्ष तक होता है, जिसे परिवर्तन की अवस्था या खोज की अवस्था भी कहा जाता है। और अंतःप्रज्ञ काल चार से लेकर सात वर्ष तक की अवस्था तक होता है। ठीक है, और इसमें पूर्व प्रत्यात्मक काल में क्या होता है, बच्चे क्यों और कैसे जैसे प्रश्नों का उत्तर जानने में रुचि रखने लगते हैं। वाई एंड how, clear. और ये क्या क्या करते हैं, वे जिस भी कार्य को किसी और के द्वारा करते या होते देखते हैं उसी कार्य को करने लगते हैं। उनमें बड़ों के अनुकरण करने की प्रवृत्ति होती है। लड़के क्या करते हैं, अपने बड़े भाई या पिता की तरह किताब या समाचार पत्र पढ़ने लगते हैं। लड़कियां अपनी माँ की तरह खाना पकाने और सफाई कार्य करने लग जाती हैं। और इसमें सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है पूर्व प्रत्यात्मक अवस्था में भाषा विकास। भाषा विकास का यहाँ पर बहुत महत्व है। तो दो वर्ष का बालक लगभग 200 शब्दों को समझ लेता है, जबकि छह वर्ष का बालक लगभग 16,000 शब्दों को समझ लेता है। ठीक है,
चलिए इसको लिखते हुए चलते हैं। छह वर्ष का बालक सोलह हजार शब्दों को और दो वर्ष का बालक दो सौ शब्दों को समझ लेता है। अब यहाँ पे एक चीज देखिए, दो वर्ष का बालक एक या दो शब्दों के वाक्य बोलता है जो व्याकरण की दृष्टि से प्राय अशुद्ध और अपूर्ण होता है, और तीन वर्ष का बालक लगभग आठ से दस शब्दों के वाक्य बोलने लगता है जो व्याकरण की दृष्टि से लगभग शुद्ध होता है। ऐसे क्वेश्चन में पूछा गया है कभी कि कितने शब्दों को बोल लेता है इतने वर्ष का बालक। तो आगे यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट चीज आती है, पूर्व संक्रियात्मक अवस्था में भाषा का अधिकतम विकास होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट नोट कर लीजिएगा, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया है, ठीक है। चलिए आगे के हाँ, भाषा का अधिकतम विकास होता है लिख देते हैं। अगला देखते हैं, हम बहुत क्लियर बहुत आसान वे में आपको समझाएंगे, सब कुछ आपका क्लियर हो जाएगा। अंतःप्रज्ञ चिंतन से पियाजे का क्या तात्पर्य था? मतलब बिना किसी तार्किक विचार प्रक्रिया के किसी वस्तु या बात को मस्तिष्क के द्वारा स्वीकार कर लेने से है। अंतःप्रज्ञ चिंतन से मतलब है कि बिना तर्क के तुरंत किसी बात को स्वीकार कर। अगर अब तक आप नहीं समझे तो चलिए इसे एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। जैसे यदि समान लंबाई की दो छड़ों को एक दूसरे के समांतर रखकर चार वर्ष के बालक से पूछा जाता है, ए और बी छड़ है, तो चार वर्ष के बालक से पूछा जाता है कि कौन सी छड़ी अधिक लंबी है, तो बालक का उत्तर होगा कि दोनों छड़ी बराबर लंबाई की है। अब यदि बालक के देखते हुए ही उनमें से एक छड़ी को कुछ खिसका दिया जाए और उससे पुनः वही प्रश्न किया जाए तो अधिकतर बालक उनमें से एक छड़ी को दूसरे से अधिक लंबी बताते हैं। तो छड़ों की लंबाई के संबंध में बालकों के द्वारा दिए जाने वाले इस उत्तर के लिए अंतःप्रज्ञ चिंतन ही उत्तरदायी होता है। तो कहने का मतलब ये यहाँ पर तर्क नहीं बैठाते, तर्क नहीं लगाते और तुरंत उत्तर दे देते हैं। आपको समझाने का यही मतलब था कि यहाँ पे किस तरीके से इस एग्जाम्पल में बच्चे बिना तर्क के बता दे रहे हैं कि एक छड़ी लंबी है दूसरे की अपेक्षा। क्लियर आप लोगों को समझ में आ गया होगा, उम्मीद है। एक चीज यहाँ पर और इम्पोर्टेंट हो जाती है, क्वेश्चन पूछा गया पूर्व संक्रियात्मक अवस्था के अंत प्रज्ञ चिंतन काल में बालक के खेल अधिकाधिक सामाजिक हो जाते हैं। प्राय बालक पोस्टमैन, पुलिसमैन, अध्यापक, डॉक्टर, वकील, नेता जैसे सामाजिक भूमिकाओं का अनुकरण करते हैं। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आप इसे नोट कर लीजिएगा। ठीक, चलते हैं मूल संक्रिय अवस्था की तरफ, जो सात से लेकर बारह वर्ष तक की आयु तक चलती है। इस अवस्था में पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का जो अतार्किक चिंतन होता है किसमें बदल जाता है? विचारों में बदल जाता है, तार्किक विचारों में। जब अतार्किक चिंतन तार्किक विचारों में बदल जाए तो समझ लेते हैं उस समय मूर्त संक्रिय अवस्था प्रारंभ हो चुकी है। इस मूर्त संक्रिय अवस्था के दौरान बालक में तीन गुणात्मक मानसिक योग्यताओं का विकास होता है। ये तीन योग्यताएं कौन कौन सी हैं? विचारों की विलोमीयता, रिवर्सिबिलिटी ऑफ थॉट, संरक्षण, कंजर्वेशन और क्रमबद्धता व पूर्ण अंश संप्रत्यों का उपयोग, use of serial ordering and part whole concepts.
तो एक एक करके देखते हैं। पहले देख लेते हैं विचारों की विलोमीयता क्या है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे हम देखते हैं, किसी बालक को गीली मिट्टी की दो समान गेंदें दी दी जाएं, फिर उनके सम्मुख ही उनमें से एक गेंद को दबाकर लंबा कर दिया जाए। तब यदि बालक यह सोच लेता कि लंबी गेंद को पुनः गोल करने पर यह पहले जैसी ही हो जाएगी, तो इसका अर्थ है कि बालक में विलोमीयता, रिवर्सिबिलिटी की योग्यता विकसित हो चुकी है। बात समझ में आ रही है? अब आगे देख लेते हैं संरक्षण क्या है। उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। तो संरक्षण क्या है? संरक्षण का सिद्धांत यह है कि किसी वस्तु की मात्रा पर उस वस्तु के आकार में परिवर्तन करने अथवा वह उस वस्तु को हिस्सों में या टुकड़ों में विभक्त कर देने का कोई प्रभाव नहीं पड़ता। कहने का मतलब हर स्थिति में, हर कंडीशन में वो समान होगी, बराबर होगी। क्लियर है? हम यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं, द्रव की मात्रा का संरक्षण हम देखते हैं। तो दो तरीके से हम आपको यहाँ पे समझाने की पूरी कोशिश करते हैं, आप लोग ध्यान से देखिएगा। जैसे यहाँ पे देखिए, बीक, दो बीकर लेते हैं, तीन बीकर मेनली होते हैं। तो दो बीकर में समान ऊंचाई तक पानी हम भर देते हैं, दोनों बीकर में समान ऊंचाई तक हम पानी भर देते हैं और दोनों समान आकार के होते हैं। दो बीकर समान आकार के होते हैं, एक चौड़ी पेंदी वाला खाली बीकर होता है, ठीक है। ए, बी और सी, बर्तन ए के पानी को बर्तन सी में अभी हम इसको डाल देंगे। चलिए यहाँ पे डिटेल में हम बनाते चलते हैं जिससे आप लोगों को क्लियर समझ में आ जाए। बर्तन ए के पानी को हम क्या करते हैं, सी में डाल देते हैं। अब बर्तन बी और बर्तन सी में से किस बर्तन में पानी अधिक होगा, ये बच्चों से हम पूछेंगे। बर्तन बी और सी में से पानी किसमें अधिक होगा? अगर वो बताते हैं कि दोनों में बराबर है तो समझिए उन्हें संरक्षण का नियम पता चल गया, मतलब द्रव की मात्रा का संरक्षण, वो जान रहे हैं कि दोनों में फिक्स है। यही हो, यही है संरक्षण का मतलब जो हमने अभी इससे पहले आपको बताया। क्लियर हो गया? चलिए एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए ट्रे ले लेते हैं, तीन ट्रे लेते हैं। ट्रे ए में देखिए छह गोलियां हैं, ट्रे बी में छह गोलियां हैं। अब यहाँ सी एक दूसरा ट्रे लेते हैं सी, छोटे आकार की दो ट्रे, बड़े आकार की एक ट्रे और पूरी कितनी यहाँ पे छः छः, इस तरीके से पूरी बारह गोलियां हैं, ठीक। अब यहाँ पे क्या करते हैं, ए बी सी ट्रे का नाम रख देते हैं, ए बी और सी, थोड़ा सा इसे ऊपर कर देते हैं। अब जो बी ट्रे में है, ए बी और सी, ट्रे बी की जो गोली है हम सी ट्रे में डाल देते हैं। अब बच्चों से पूछते हैं कि ट्रे ए तथा ट्रे सी में से किस ट्रे में अधिक गोलियां हैं। ट्रे ए और ट्रे सी में से किस में अधिक गोलियां हैं? तो ट्रे बड़ा है, अगर बच्चा बताता है कि सी में बड़ी है तो समझिए वो संरक्षण का नियम नहीं समझ पा रहा है, तो ठीक है। अब चलते हैं तीसरी तरफ, क्रमबद्धता व पूर्णांक संप्रत्यों का उपयोग। क्रमबद्धता से तात्पर्य विभिन्न वस्तुओं को उनकी किसी विशेषता जैसे आकार, भार आदि की दृष्टि से क्रमबद्ध रूप से क्रमबद्ध रूप में व्यवस्थित करने से, यह वस्तुओं को छोटी से बड़ी के क्रम में व्यवस्थित करने की योग्यता है।
ठीक है, इसके लिए बालक छोटे तथा बड़े के प्रत्ययों को अर्जित करता है। इस अवस्था में बालक एक साथ अंश और पूर्ण दोनों के संबंध में विचार करना भी प्रारंभ कर देता है। अर्थात बालकों में यह योग्यता विकसित हो जाती कि वस्तुओं को कुछ भागों में विभक्त कर सके और उन भागों से संबंधित समस्याओं पर तार्किक चिंतन कर सके। तो उम्मीद है कि आपको ये पूरी मूर्त संक्रिया अवस्था जो कि इसमें जो तीन क्वालिटीज़ हैं वो बच्चों में जो विकसित हो चुकी हैं उसके बारे में आप लोग डिटेल से समझ चुके होंगे। चलिए नेक्स्ट अवस्था की तरफ चलते हैं, चौथी अवस्था। चौथी औपचारिक संक्रिया अवस्था जो ग्यारह से लेकर पंद्रह वर्ष तक चलती है। इस अवस्था के दौरान बालक अमूर्त बातों के संबंध में तार्किक चिंतन करने की योग्यता विकसित करता है। यहाँ इसमें क्या क्या इंपॉर्टेंट चीजें वो देख लेते हैं। अमूर्त बातों के संबंध में तार्किक चिंतन करने लगता है बालक और मूर्त वस्तुओं और सामग्री के स्थान पर शाब्दिक या सांकेतिक अभिव्यक्ति का प्रयोग तार्किक चिंतन में किया जाता है। ये बात और क्या इसमें होता है, समस्या समाधान करने लग जाता है बालक, निष्कर्ष निकालने लगता है, व्याख्या करने लगता है, परिकल्पनाएं बनाने लगता है। ठीक है, बालकों का कार्य त्रुटि और प्रयास पर ही आधारित नहीं होता, वरन वे भविष्य के संबंध में अपने विचारों को भी प्रक्षेपित करने लगते हैं और भावी संभावनाओं के संबंध में भी तर्क करने लगते हैं। और कुछ इसी तरीके की बातें इसमें होता है। क्या कहने का मतलब, जितनी भी औपचारिक संक्रिया अवस्था में बालकों का कुल बौद्धिक संगठन अधिक क्रमबद्ध हो जाता है। इस अवस्था में बालक एक साथ अधिक से अधिक तथ्यों को समझने लगता है और बहुत ज़्यादा दृष्टिकोण को, अपने जो दृष्टिकोण को विचार प्रक्रिया में स्थान देने लग जाता है। वे अपने बारे में विचार करते हैं और इसीलिए वे कभी-कभी स्व आलोचक भी बन जाते हैं। पुरानी पीढ़ी के मूल्यों और व्यवहार को वो उपयुक्त नहीं बताते हैं, कभी अनुपयुक्त मानकर उनका, उनकी क्या करते हैं, एनालिसिस करते हैं और ये आलोचना भी करना प्रारंभ कर देते हैं। यहाँ पे वे अपने और अन्य व्यक्तियों के व्यवहार व कार्यों के बारे में अपने ढंग से एक निर्णय प्रस्तुत करने लग जाते हैं। तो ये था इसके बारे में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट। फ्रेंड्स, आप लोगों को वीडियो कैसा लगा आप लोग मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। आप लोगों तक जितनी भी हो सकी मैंने आसान सी भाषा में जानकारी पहुंचाने की पूरी कोशिश की है। अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care, thank you.
अब लास्ट में सॉल्व करते हैं अपने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को। पियाजे के अनुसार संज्ञानात्मक कार्यविधि की दो प्रमुख विशेषताएं क्या हैं? ये आपके UPTET में पूछा गया क्वेश्चन है। ऑप्शन हमारा यहाँ पे कौन सा सही होगा? अभी आप लोगों ने डिटेल में पढ़ा तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है संगठन और अनुकूलन। नेक्स्ट है, पियाजे का अधिगम संबंधी सिद्धांत निम्नलिखित में से किन पदों पर विशेष बल देता है? ऑप्शन हमारा कौन सा सही होता है? ऑप्शन सही होता है डी। एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं है, आप सब लोग देख चुके हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा एक सही मिलान वाला जोड़ा है? सही मिलान वाला जोड़ा कौन सा है? विकल्प आप लोग देख लीजिए।
कौन सा सही मिलान का जोड़ा है यहाँ पे? ऑप्शन यहाँ पे हमारा सही होता है ए, मूर्त संक्रियात्मक बच्चा संधारण संधारण एवं वर्गीकरण करने योग्य होता है। नेक्स्ट है, पियाजे के अनुसार बच्चा अमूर्त स्तर पर चिंता, बौद्धिक क्रियाएं, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान की अवस्था में करने लगता है। किस अवस्था में करने लगता है? पियाजे के अनुसार बच्चा अमूर्त अमूर्त स्तर पर चिंता, बौद्धिक क्रियाएं और समस्या समाधान किस अवस्था में करने लगते हैं? यहाँ पे किस होगा, किस अवस्था में करने लगता है? ऑप्शन हमारे यहाँ पे सही होता है। कौन सा ऑप्शन हमारा सही होता है? सी, औपचारिक संक्रिया अवस्था में। नेक्स्ट क्वेश्चन, पियाजे के अनुसार दो से सात वर्ष की के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में है? संज्ञानात्मक विकास की किस अवस्था में है? CTET का 2015 का क्वेश्चन है, 2015 सितंबर में जो एग्जाम हुआ था। तो ऑप्शन यहाँ पे हमारा कौन सा सही होगा? ऑप्शन हमारा सही होता है ए, पियाजे के अनुसार दो से लेकर सात वर्ष के बीच का एक बच्चा संज्ञानात्मक विकास की पूर्व संक्रियात्मक अवस्था का है। वो आप लोगों ने अभी सब कुछ डिटेल में देखा है। तो लास्ट में चलते हैं आज के सवाल की तरफ, आप लोगों के लिए है। अगर आप लोगों ने अच्छे से पढ़ा होगा तो आराम से रिप्लाई कर पाएंगे। तो चलिए टेस्ट ले लेते हैं आप लोगों का, चेक कर लेते हैं कि आप लोगों ने कितना गेन किया है। पियाजे की कौन सी अवस्था का संबंध अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है? अमूर्त एवं तार्किक चिंतन से है। ऑप्शन आप सभी के सामने है, तो आप लोग ध्यान से देख लीजिएगा और कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। एक पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर वीडियो है। तो फ्रेंड्स, कैसे लगी ये वीडियो? फीडबैक देना ना भूलिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना भी ना भूलिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and take care, thank you.